नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल सरकारी नौकरी मेकर पर। आज हम कुछ इंपॉर्टेंट सवाल लाए हैं आपके लिए जो कि जीके प्रश्न है, जो कि आने वाले एग्जामों में बहुत ही महत्वपूर्ण है। करंट अफेयर के क्वेश्चन है। चलिए आइए शुरू करते हैं हमारे पहले क्वेश्चन से। हमारा पहला क्वेश्चन है, which state has become the first group of state to complete three reforms stipulated by the ministry of finance. Hindi में पढ़ते हैं, वित्त मंत्रालय द्वारा निर्धारित तीन सुधारों को पूरा करने वाला राज्य किस राज्य का पहला समूह बन गया है? तो हमारे यहाँ इसका सही आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश के साथ आपको एक बात और याद रखना है कि मध्य प्रदेश के साथ यहाँ पर आंध्र प्रदेश भी दोनों साथ ही में मिलके ये कंप्लीट रिफॉर्म किए हैं। चलिए आइए हम अपने दूसरे सवाल पर चलते हैं। दूसरा सवाल है, who has been appointed as the first deputy general secretary of A I double F. तो इनका नाम है अभिषेक यादव। ये पहले ही फॉर्मर फ्रंटियर इंडिया के स्ट्राइक पर रह चुके हैं, जिनको अभी बनाया गया है डिप्टी जनरल सेक्रेटरी। चलिए हम अपने दूसरे आइए हम अपने तीसरे क्वेश्चन पर चलते हैं। हाल ही में स्कूल और कॉलेज में संविधान के लिए ओम बिरला ने किस अभियान की शुरुआत करने की घोषणा की है? Which campaign has been announced by Om Birla for constitution in school and colleges. इसका सही आंसर है हम लोग के पास नो योर कॉन्स्टिट्यूशन। ये ओम बिरला के साहब द्वारा लॉन्च किया गया, आपको पता ही होगा ओम बिरला हमारे लोकसभा के स्पीकर है और ये हमारी सत्रहवां लोकसभा है। आप सबको इस बात का भी ध्यान देना है। आइए चौथे क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में किस बैंक ने सेना के जवानों के लिए शौर्य सैलरी अकाउंट शुरू किया है? इसका सही आंसर है बंधन बैंक। बंधन बैंक ने सरकार के हमारे देश के जवानों के लिए शौर्य सैलरी अकाउंट खोलने का फैसला लिया है। आइए हम अपने पांचवें सवाल पर चलते हैं। National youth day observed on twelfth January to honour of birth anniversary of. तो स्वामी विवेकानंद सब सभी जानते ही होंगे इसके आंसर। चलिए हम अपने पांच छठे सवाल पर चलते हैं। World most powerful rocket will launch on January 17 by which of the space agency. तो नासा के द्वारा ये सबसे पावरफुल रॉकेट को लॉन्च किया गया है। आइए हम अपने सातवें सवाल पर चलते हैं। To protect the nature and ecosystem one planet summit was held in this year, जो कि किया गया है जनवरी 11 को पेरिस में किया गया है। कहाँ पर किया गया है? पेरिस में। ये इसका चौथा एडिशन था, आपको ये भी याद रखना है। आइए हम अपने आठवें सवाल पर चलते हैं। One time settlement scheme for trader recently approved by the cabinet ministry of which state. तो पंजाब में, पंजाब यहाँ पर है और इसका कैपिटल है चंडीगढ़, यहीं पर इसको अप्रूवल मिला गया है ट्रेडर स्कीम को। चलिए हम अपने अगले सवाल पर चलते हैं, जो कि हमारा नौवां सवाल है।
The first receptionist of Bharat Ratna award 1954 was given by given to C Rajagopalachari, 1954 में इनको मिला था। ये भारत के first last dominion of India के गवर्नर जनरल बने थे, ठीक है, आपको ये ऑप्शन याद करना है, सी राजागोपालचारी। उसके बाद हमारे पास दसवां क्वेश्चन है, Indian Standard Institution was established in, तो कौन से ईयर में हुआ था ये? 1947, हमारे देश की आज़ादी के दिन हुआ था 1947, आप सभी को याद रखना है। चलिए हम अपने अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। चलिए हम अपने ग्यारहवें सवाल पर चलते हैं। The bureau of bureau of Indian Standard celebrates its anniversary in 2001। ये इन्होंने अपना ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड ने अपना सेवेंटी फोर्थ एडिशन जो है, ऑप्शन नंबर टू यहाँ पर सही है, सेवेंटी फोर्थ एडिशन अपना एनिवर्सरी सेलिब्रेट किया है। अब हम चलते हैं अपने बारहवां क्वेश्चन पर। India seventh national trading policy review begin in, भारतीय का सातवां नेशनल ट्रेडिंग पॉलिसी का रिव्यू टीपीआर जिसमें हम बोलते हैं, आप सभी जानते होंगे, ये कब शुरू किया गया? तो ये आप सभी को इसका डेट याद रखना है, जो कि ऑप्शन वन करेक्ट है इसका, छः जनवरी दो हज़ार ट्वेंटी वन, two thousand and twenty one इसका करेक्ट आंसर है। चलिए हम अपने अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा तेरहवां सवाल है, Which of the following are participating countries in NACAP's India forum. तो यहाँ पे चार कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया था। सबसे पहले है आपका ब्राज़ील, चाइना, मैक्सिको और इसके साथ साउथ अफ्रीका भी इसमें पार्टिसिपेट किया था। टोटल चार कंट्री आपको याद रखना है। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑल ऑफ द एबव, क्योंकि तीनों कंट्री के साथ एक चारों कंट्री ने पार्टिसिपेट किया था। अब हम चलते हैं अपने चौदहवें क्वेश्चन पे। Hindi was declared decided as the official language of India on Beohar Rajendra Simha birthday. तो कब ये पचासवें बर्थडे पे, आप सभी को पता है, पचास फिफ्थ एनिवर्सरी पे इनका हुआ था। डेट था चौदह सितंबर 1949, ये इनका बर्थ डेट है। आगे वाले क्वेश्चन में बिल्कुल आपको ऐसे ही सेम पूछ दिया गया था कि चौदह सितंबर मतलब ब्यूडर साहब का कब मनाया जाता है। चलिए हम अपने नेक्स्ट सवाल पर चलते हैं। हमारा पंद्रहवा सवाल है, whose birthday is celebrated as National Hindi Day. इससे पीछे वाले ही क्वेश्चन में दिया हुआ था कि फिफ्थ एनिवर्सरी मतलब फिफ्थ बर्थडे पे व्यवहार राजेंद्र सिम्हा के नेशनल हिंदी डे को शुरू किया गया था। डेट थी चौदह सितंबर, ठीक है, आपको ये याद रखना है। आइए सोलहवां सवाल है, when was National Hindi Day celebrated. देखिए यहाँ पर ये सवाल आ गया, इसका करेक्ट आंसर है चौदह सितंबर, क्योंकि व्यवहार राजेंद्र सिम्हा के बर्थडे पे ही नेशनल हिंदी डे को प्रमोट किया गया है, ताकि पूरे वर्ल्ड में हिंदी भाषा को लेके प्रमोट किया जाए, कि उसको प्रोपगेशन हो सके। चलिए हम अपने अगले सवाल पर चलते हैं।
आज का सबसे आसान क्वेश्चन हमारा सत्रहवा, in the given below which of the following countries countries speak Hindi language. Pakistan भी हिंदी बोलता है, नेपाल भी बोलते हैं, मॉरिशस भी बोलते हैं, तो ऑल ऑफ द अबव इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब हम अपने अठारहवें क्वेश्चन पर चलते हैं। When was the first world Hindi day celebrated? तो 2006 में पहला वर्ल्ड हिंदी डे सेलिब्रेट किया गया था, लेकिन आपको याद रखना है 14 सितंबर 1949 में फिफ्थ 1949 में फिफ्टींथ बर्थडे ऑफ बियोदर सीमा साहब का ये नेशनल हिंदी डे को सेलिब्रेट किया। लेकिन यहाँ पे वर्ल्ड है, यहाँ पर देखा आपको कंफ्यूज कर सकता है, वर्ल्ड हिंदी सेलिब्रेट कब किया गया था? तो answer two, question number two, option two 2006 में ये सही आंसर होगा। चलिए हम अपने अगले सवाल की ओर चलते हैं। हमारा नाइनटीनवा सवाल, भारत गृह रक्षा पॉलिसी इज रिलेटेड टू। सबसे पहले आपको समझना होगा भारत गृह रक्षा क्या, मोदी द्वारा ये पॉलिसी लाया गया है कि जिनके भी घर जो हैं स्टॉर्म, टोर्नेडो, फ्लड के द्वारा बर्बाद हो जाते हैं, उनके पॉलिसी के अंदर ये तहत ये पॉलिसी उनके तहत ये पॉलिसी में आता है, उनको मोदी जी इस पॉलिसी के अंदर रखे हैं। तो ये इरादे के द्वारा लॉन्च किया गया है, ठीक है। अब हम अपने अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, बीसवें। The prime minister of India held the unveiling ceremony of the Basaveshwaram statue on the bank of river. बहुत ही आसान क्वेश्चन, थेम्स होगा इसका आंसर, क्योंकि मोदी जी हाल में ही गए हैं अभी तुरंत। और इसका जो थेम्स नदी है, आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि थेम्स नदी कौन से स्टेट में पड़ता है, कौन से शहर में पड़ता है। तो ये मैं बता दे रहा हूँ, आप कमेंट सेक्शन में जरूर इसका आंसर अगर आपको पता होगा तो दीजिएगा। ये है लंदन, लंदन इसका करेक्ट आंसर, और थेम्स नदी पर ये स्टैचू बनाया गया है। धन्यवाद दोस्तों, अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो, अपने दोस्तों को भी शेयर करें। ये हमारे जनरल का क्वेश्चन है, पहला है, मैं आगे भी डालता रहूँगा। Thank you.